लंबे समय से LG को पत्र लिख लिख कर Sukesh Chandrashekhar ने Arvind Kejriwal, Satyendra Jain, Manish Sisodia, Kailash Gehlot पर कई सारे आरोप लगाए। कुछ व्हाट्सएप चैट्स के स्क्रीनशॉट्स दिए, लेकिन उसके आरोपों पर गंभीर कार्रवाई नहीं हुई। हालांकि जेल में बंद सुकेश से प्रोटेक्शन मनी लेने के मामले में LG ने पहले जेल अधिकारियों के खिलाफ जांच करने की अनुमति सीबीआई को दी, लेकिन जब उन्होंने Satyendra Jain के खिलाफ भी इस मामले की जांच की अनुमति दी तो सवाल यह है कि आखिर सुकेश ने जो आरोप केजरीवाल, Kailash Gehlot और दूसरे नेताओं पर लगाए थे उसकी जांच कब शुरू होगी। असल में सुकेश के आरोपों के बाद LG ने जांच के लिए एक हाई पावर्ड कमेटी का गठन किया था और इस कमेटी ने सुकेश से मिलकर उसके दावों की सच्चाई जानने की कोशिश की थी और अपनी रिपोर्ट भी LG को दी। इस रिपोर्ट में केजरीवाल सहित दूसरे नेताओं के खिलाफ सबूत होने की बात कही गई थी और मामले की जांच किसी एजेंसी से कराने की सिफारिश। अब लगता है कि जैसे ही सीबीआई Satyendra Jain के पास पूछताछ के लिए पहुंचेगी, उन पर लगे दूसरे आरोपों का पिटारा खुलेगा, क्योंकि वे आरोप भी सुकेश ने ही लगाए थे। VK Saxena ने गृह विभाग के प्रधान सचिव अध्यक्षता में तीन सदस्यों वाली हाई पावर कमेटी का गठन किया था। इस कमेटी ने सुकेश से जेल में दो बार मुलाकात की और मामले की जांच के बाद रिपोर्ट सौंप दी। इस रिपोर्ट के अनुसार Sukesh Chandrashekhar की Satyendra Jain और Kailash Gehlot से चैट और फोन कॉल्स पर बातचीत हुई और लेन देन के समय इन सभी की लोकेशन के आधार पर जांच कमेटी को सुकेश के बयान में सच्चाई दिखी। अब माना जा रहा है कि LG इस मामले की जांच भी सीबीआई को सौंप सकती है। हाई पावर जांच कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में Sukesh Chandrashekhar की ओर से Satyendra Jain को 60 करोड़ रुपए राज्यसभा सीट हासिल करने के लिए 50 करोड़ और सुरक्षा धन के रूप में 10 करोड़ रुपए, जेल के तत्कालीन महानिदेशक संदीप गोयल को 12 करोड़ 50 लाख, दिल्ली परिवहन मंत्री Kailash Gehlot के असोला माइन स्थित फार्म हाउस पर Satyendra Jain को 50 करोड़ नकद भुगतान चार किश्तों में करने के आरोपों को दोहराया। रिपोर्ट के मुताबिक Sukesh Chandrashekhar की चैट कॉल से साफ है कि मुख्यमंत्री केजरीवाल को इन वित्तीय लेन देन की पूरी जानकारी थी। पावर कमेटी के अनुसार सुकेश का यह दावा भी सही लगता है। 2017 में 50 करोड़ रुपए की डिलीवरी पूरी होने के बाद सुकेश ने होटल हयात रिजेंसी में डिनर पार्टी रखी थी, जिसमें जैन और गहलोत भी शामिल हुए। सुकेश जांच एजेंसी को अपने फोन चैट्स, कॉल्स, लोकेशंस और जांच के लिए कुछ वीडियोस फुटेज सौंपने की तैयार है। और जांच कमेटी के अनुसार सुकेश ने खुलासा किया कि दिल्ली के फार्म हाउस में Satyendra Jain और Kailash Gehlot को रकम देने के बाद Satyendra Jain अपने फोन से Arvind Kejriwal से बात करवाते थे। सुकेश ने कहा कि उसने Arvind Kejriwal से मुलाकात भी की। हाई पावर कमेटी ने सुकेश के आरोपों को गंभीर प्रकृति का पाया और इसकी सच्चाई सामने लाने के लिए विशेष एजेंसी इसकी तरफ से जांच की सिफारिश की। Bureau report, news of India.